आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello welcome to Doubtnut. तो आज इस क्वेश्चन हमसे पूछा गया कि which of the following statement about H3BO3 is not correct, ठीक है। तो हमें बताना है कि हमारी जो ये बोरस एसिड के बारे में कौन सी स्टेटमेंट हमारी करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन वन में हमें बोला कि it has a layer structure in which planar BO3 unit are joined by hydrogen bond, ठीक है। तो ये हमें देखना पड़ेगा कि हमारे इसका स्ट्रक्चर प्लेनर होता है कि नहीं। तो यहाँ पे हमारे पास बी है, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो है एक इसमें ओ एच होगा, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास ओ एच, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास ओ एच, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास प्लेनर BO3 है, ठीक है, और हमारा जो ओ ग्रुप है वो कनेक्ट है हमारे हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। और ये हमारा जो है लेयर स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और भी यहाँ पे ऐसे कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा लेयर स्ट्रक्चर होता है और यहाँ पे हमारा planar BO3 group unit है, ठीक है, जो कि हमारे एच के साथ कनेक्ट है। तो मतलब हमारा ऑप्शन वन की स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, ठीक है। अब ऑप्शन टू में हमें बोला गया है कि it does not act as a proton donor, ठीक है, but act as a Lewis acid by accepting hydroxy ion, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें ये हमारे एसिड की तरह एक्ट करता है नहीं, ये हमें पहले देखना पड़ेगा। इसके अगर हम वैलेंस शेल में देखें ब्रोमीन के हमारे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये हमारा क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो ये क्या करेगा, हमारा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना चाहेगा। और अगर हम लुईस एसिड देखें तो लुईस एसिड हमारे कौन से होते हैं, जो हमारे इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। जो हमारे इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करते हैं वो हमारे लुईस एसिड होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करना चाहेगा, बट ये हमारा जो है प्रोटॉन को डोनेट नहीं करता। तो ये क्या करता है, अगर हम यहाँ पे ये हमारा बी ओ एच थ्री है, ठीक है, बोरस हमारे पास जो है बोरस एसिड है, ठीक है, उसको हम यहाँ पे ट्रीट कराते हैं हम two mole of H two O के साथ में, तो हमें यहाँ पे क्या मिलता है, यहाँ पे हमें कॉम्प्लेक्स मिल जाता है बी ओ एच फोर का, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास नेगेटिव आ गया, ठीक है, और प्लस हमें यहाँ पे क्या मिल जाता है, यहाँ पे एच थ्री ओ यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, एच थ्री ओ पॉजिटिव आ गया, ठीक है, ये आ जाता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि हमारे यहाँ पे एक ओ एच जो है ओ एच यहाँ पे ऐड हो रहा है, हाइड्रोक्सी आयन हमारा जो है हमारे बी ओ हमारा H three B O three में ऐड हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारा जो है एज ए लुईस एसिड यहाँ पे हमारा जो है इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, तो ये हमारा जो है लुईस एसिड की तरफ वर्क कर रहा है, ठीक है। तो ये हमारा लुईस एसिड है, ठीक है, और ये हमारा हाइड्रोक्सी का आयन एक्सेप्ट कर रहा है, तो मतलब कि हमारी जो स्टेटमेंट है हमारी सही है, ठीक है। ये प्रोटॉन डोनेट नहीं कर रहा है, ये हमारा जो है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है, बाय एडिंग हाइड्रोक्सी आयन, ठीक है, जो इस रिएक्शन में दिख रहा है, ठीक है। अब अगर यहाँ पे हम देखें ऑप्शन थ्री में हमें बोला कि it is a strong tribasic acid, तो ये हमें देखना पड़ेगा कि हमारा स्ट्रॉन्ग ट्राइबेसिक एसिड है कि नहीं। ये हमारा जो होता है ये हमारा वीक एसिड होता है, ठीक है। ये हमारा वीक एसिड क्यों होता है? क्योंकि हमारा ये सिर्फ एक OH हमारा हाइड्रोक्सी आयन एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो ये हमारा मोनोबेसिक होता है, ठीक है। ये हमारा जो है मोनोबेसिक होता है, मोनोबेसिक एसिड होता है, ठीक है। ये हमारा कभी भी H पॉजिटिव, हमने यहीं पे देखा कि प्रोटॉन को डोनेट नहीं करता है, ठीक है। ये हमारा एक्सेप्ट करता है OH नेगेटिव आयन को, ठीक है। तो उस वजह से हमारे लुईस एसिड होता है। तो ये सिर्फ एक ही OH नेगेटिव आयन एक्सेप्ट करता है क्योंकि हमारी बोरॉन की जो कोवलेंसी होती है वो फोर होती है, ठीक है। तो इसकी कोवलेंसी अगर हम देखेंगे तो इसकी हमारी कोवलेंसी मैक्सिमम फोर हो सकती है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं कर सकता, तो एक ही एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो इसलिए हमारा मोनोबेसिक एसिड होता है, ठीक है। तो ये मोनोबेसिक एसिड है, तो बट यहाँ तो बोला ट्राई बेसिक एसिड और ये भी स्ट्रॉन्ग बोला गया है, तो ये हमारी ऑप्शन थ्री की स्टेटमेंट जो है गलत है, ठीक है। अब ऑप्शन फोर पे आए तो ऑप्शन फोर में बोला कि it is prepared by acidifying है एक्वस सॉल्यूशन ऑफ बोरेक्स। तो ये हमें चेक करना है कि हमारा जो है ये बनता है कि नहीं, H three B O three हमारा बनता है कि नहीं जब एसिडिफाई करते हैं हम एक्वस सॉल्यूशन ऑफ बोरेक्स। तो पहले हम बोरेक्स का फॉर्मूला देख लेते हैं। बोरेक्स हमारा क्या होता है, एन ए टू हमारा बी फोर ओ सेवन, ठीक है। तो उसको एसिडिफाई करते हैं हम एच सी एल से, ठीक है। तो एच के सी एल के साथ हम उसे एसिडिफाई करते हैं और उसके हमें five mole of H two react करते हैं और हमें यहाँ पे क्या मिलता है, यहाँ पे four mole of H three यहाँ पे बी ओ थ्री, ठीक है, और प्लस हमें मिलेगा two mole of N A C L, ठीक है। तो जब हम एसिडिफाई कर रहे हैं एच सी एल से, ठीक है, एच सी एल हम एसिडिफाई के लिए यूज़ कर रहे हैं एक्वस सॉल्यूशन ऑफ बोरेक्स, मतलब वाटर डाला हुआ है उसमें, ठीक है। तो हमें यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास बोरस एसिड मिल रहा है, ठीक है, बोरस एसिड मिल रहा है, ठीक है। तो मतलब कि हमारा जो है H three B O three मिल रहा है, तो मतलब कि हमारी ऑप्शन फोर की स्टेटमेंट भी हमारी करेक्ट है। तो हमने पूछा गया कि कौन सी स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट है, तो हमारी ऑप्शन थ्री की स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो हमारा आंसर आया ऑप्शन थ्री। तो मैं आशा करता हूँ कि आप ये कौन सा समझ पाए होंगे। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।